नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं nagraj series की एक और मज़ेदार comics, nagraj और LAL MAUT PART 2। यह तो मर गया। रुएबा nagraj के निकट पहुंच गई। nagraj, इसने यातना व पीड़ा से बचने के लिए खुदकुशी कर ली है। खुदकुशी तो हर उस इंसान को करनी है जो यूसुफ का साथ दे रहा है। फिर दोस्तों, मैं उस शैतान यूसुफ बिन अली खान को समाप्त करने जा रहा हूँ और आपको यकीन दिलाता हूँ कि अमन का वह दुश्मन कल का सूर्योदय नहीं देख सकेगा। nagraj, यूसुफ बिन अली खान तक पहुँचने के लिए हमें लाल मौत को पार करना होगा। उसके किले के बाहर कदम कदम पर वह मौत छिपी हुई है। मैं तुम्हें वहां तक पहुंचा सकती हूँ, बाकी का काम तुम्हारा होगा। आधे घंटे बाद रुएबा ने ट्रक रुकवाया। nagraj, तेल की ये सारी मिल्कियत मुल्क की अमानत है, जिसे अब यूसुफ बिन अली खान ने अपनी निजी संपत्ति घोषित कर दिया है। और यहाँ से आरंभ होती है लाल मौत, और उस किले में है फोर्स का नेता यूसुफ बिन अली खान। nagraj ने अपने रक्षक रेगिस्तान में छोड़ दिए। यहाँ हमें कदम फूंक फूंक कर आगे बढ़ना होगा। nagraj, मेरे अंगरक्षक बारूदी सुरंगों का पता लगा लेंगे, हमें इनके पीछे रहना होगा। सांपों का पीछा करते दोनों आगे बढ़ते गए। बारूदी सुरंगों जैसी तो यहाँ कोई बात नहीं दिखती। अचानक पलक झपकने के साथ ही nagraj ने अपने तीनों अंगरक्षकों को गायब पाया। उफ, यह क्या बला थी? nagraj, यही थी लाल मौत। हेलीकॉप्टर? हा हा हा। nagraj, रुएबा, मेरे दोनों शिकार आज मेरी मुट्ठी में हैं। हा हा हा। यूसुफ बिन अली खान? nagraj, तुम लाल मौत के घेरे में आ तो पहुंचे हो, लेकिन यहाँ से जिंदा बचकर नहीं जाओगे। लाल मौत कदमों की आहट पर झपटती है और अपने शिकार को तड़पने का भी मौका नहीं देती। तुम चूहे की तरह फंस गए हो। हा हा हा। अगर अपने स्थान से हिलोगे तो लाल मौत का शिकार हो जाओगे, नहीं हिलोगे तो मेरे इन बमों का। nagraj, बम! इससे पहले कि बम उन पर गिरकर उनके जिस्मों के चीथड़े उड़ा देता। रुएबा, बचो! उछलते ही नाग रस्सी हवा में लपकी और अगले ही पल नाग रस्सी हेलीकॉप्टर से लिपट गई। यह देख यूसुफ बिन अली खान की आंखें फट पड़ी। मैं nagraj को बारूद से उड़ा दूंगा। ठीक इसी पल सांप! पायलट तो गया। उफ, हेलीकॉप्टर जमीन की तरफ जा रहा है। मैं कूद पड़ता हूँ। उफ, नीचे गिरते ही लाल मौत मुझ पर भी आक्रमण करेगी। हेलीकॉप्टर एक झटके के साथ रेत में आ धंसा। मौत ने एक झटके के साथ बाहर निकलकर हेलीकॉप्टर को दबोचा और जमीन में समा गई। लाल मौत हेलीकॉप्टर के साथ उसमें रखे कुछ बमों को भी साथ लेकर जमीन के अंदर धंस गई थी। अगले ही पल हुए भीषण धमाके के साथ लाल मौत व हेलीकॉप्टर के चीथड़े कई फुट ऊपर तक उछल गए और धमाके के साथ ही रुएबा व nagraj सुरक्षित जमीन पर उतर गए। रुएबा, लाल मौत का तो अंत हो गया। nagraj, यहाँ एक नहीं दर्जनों लाल मौत हैं। उधर यूसुफ बिन अली खान हर खतरे से टकराने के लिए तैयार था। सतह से टकराने से पूर्व मुझे स्टेन गन नीचे फेंकनी होगी। हल्की सी आहट भी मौत को निमंत्रण देना था। यूसुफ बिन अली खान जैसे इसी पल के इंतजार में था। धमाके के साथ ही यूसुफ बिन अली खान जमीन पर आ लगा।
नागराज, अब तुम्हें दुनिया की कोई ताकत लाल मौत से नहीं बचा सकती। उसने बम नागराज की तरफ उछाल दिया। नागराज बचो, नागराज बम, इस बम को रोकना होगा। नागराज हवा में लहराया। नहीं नागराज रुको, उफ, यह तुमने क्या किया? नागराज ने बम यूसुफ की तरफ उछाल फेंका, लेकिन यूसुफ तैयार था। धाएं धाएं, ओह, अब मुझे जमीन से टकराने से कोई नहीं रोक सकता। नागराज मौत को दस्तक दे बैठा। उफ, वह दृश्य देखकर रोंगटे खड़े हो गए रुएबा के। नागराज! तभी ओह, वाई बी ए के फोर्स का हेलीकॉप्टर यह मुझे लेने आया है। हेलीकॉप्टर से सीढ़ी गिरा दी गई। हा हा हा, नागराज खत्म हो गया। विश्व से आतंकवाद के सफाई की इच्छा मन में लिए ही मर गया नागराज। पर नागराज तो इधर लाल मौत से उलझा था। ओह, ये मुझे रेत के नीचे इस सुरंग में खींच लाई है और अब मेरा खून पीने की चेष्टा कर रही है। उफ, अगर मैं कुछ देर और इस मौत के पंजे में रहा तो मेरा दम घुट जाएगा। अचानक चौंक पड़ा नागराज। नागराज के शरीर के जहर को न झेल सकी लाल मौत। नागराज के देखते ही देखते लाल मौत ने दम तोड़ दिया। नागराज का खून पीने चली थी रेगिस्तान की ये मौत। अब पता चली नागराज की ताकत। ठीक उसी समय बाहर, हाँ हाँ हाँ, नागराज को मैंने खत्म कर दिया है रुएबा, तुम भी मेरे साथ चलोगी। हा हा हा। ठीक इसी पल, उफ, यह क्या? शू शू। रुएबा मारे हैरत के चीख पड़ी। नागराज, नागराज, नागराज लाल मौत के पंजों से बच निकला। नहीं, ये नहीं हो सकता, कभी नहीं। नागरस्सी पर चढ़ता हुआ नागराज यूसुफ तक जा पहुंचा। यूसुफ बिन अली खान, तेरी लाल मौत नागराज का विष पचा नहीं पाई। नहीं, और अब यहाँ लाल मौत का भी कोई खतरा नहीं है, तुझे मारने में मुझे आसानी होगी। उस समय हेलीकॉप्टर उन्हें लेकर अतः समुद्र पर मंडराने लगा था। यूसुफ ने बेहद तेजी के साथ नागराज के जबड़े पर घूसा चढ़ दिया। सिर की टक्कर। इस बार नागराज ने घूसे को रोक लिया। नागराज के एक ही शक्तिशाली झटके के फलस्वरूप नहीं, छपाक, नागराज भी समुद्र में कूद गया। नागराज मौत बनकर यूसुफ की तरफ बढ़ने लगा। विश्व शांति के लिए तेरा अंत आवश्यक है शैतान। ओह, यह क्या, तेल की बौछार? हा हा हा, नागराज अब तुम तेल से सराबोर हो, सिर्फ एक गोली तुम्हें राख का ढेर बना देगी। यूसुफ के रिवॉल्वर ने शोला उगला। हा हा हा, कल के समाचार पत्रों में छपेगी नागराज की मौत की खबर। लेकिन नागराज वहां कहाँ था? वह तो यहाँ था, चलती लिफ्ट के नीचे लटका हुआ। अरे कहाँ गया नागराज? यूसुफ ने रिवॉल्वर सीधा किया, लेकिन ठीक उसी पल धड़ाक धूम। यूसुफ अपने रिवॉल्वर पर झपटा, किंतु नागराज की शक्तिशाली ठोकर। गिरते ही यूसुफ ने अपना अंतिम हथियार बाहर निकाल लिया और गरज पड़ा, खबरदार खबरदार नागराज, मेरे हाथ में बम है। हा हा हा, मैं जानता हूँ नागराज कि अब तुम मुझे जीवित नहीं छोड़ोगे, लेकिन मेरे साथ साथ इस तेल कुएं सहित तुम भी नहीं बचोगे। हा हा हा। पलक झपकने के साथ ही यूसुफ ने बम नागराज की ओर उछाल फेंका।
उफ, यह तो पागल हो गया है। भीषण विस्फोट से समुद्र का सीना कौंध उठा। समुद्र में चारों तरफ आग फैल गई। इधर यह सारा खूनी तमाशा देखा रुएबा ने, जिसने यूसुफ के समुद्र में गिरने के बाद हेलीकॉप्टर चालक को समुद्र किनारे हेलीकॉप्टर उतारने के लिए मजबूर कर दिया था। उफ, नागराज, यह क्या हो गया? शीघ्र ही रुएबा प्रसन्नता से भरी चीख पड़ी। नागराज, नागराज एक बार फिर मौत को धोखा देने में कामयाब हो गया। ओह नागराज, तुम अद्भुत मानव हो। रुएबा, जालिम यूसुफ बिन अली खान अपनी ही लगाई आग में जल मरा। ओह नागराज, आज मैं बेहद खुश हूँ, बेहद खुश। चलो रुएबा, नागराज का काम अभी खत्म नहीं हुआ। दुबई की जनता के सामने तुम्हें यहाँ की नई सम्राज्ञी घोषित करना है। नागराज, मुझे सत्ता का लालच नहीं है। मैं जानता हूँ, लेकिन अपने मुल्क की भलाई के लिए तुम्हें ये पद ग्रहण करना ही होगा। और इस प्रकार रुएबा को दुबई का शासन सौंपकर नागराज ने उनसे विदा ली। कभी वक्त पड़ा तो रुएबा अपनी जान तुम पर न्यौछावर कर देगी नागराज। और फिर अगले दिन भारत के एक होटल में दुबई की नई सम्राज्ञी रुएबा, नागराज द्वारा शैतान वाई बी ए के फोर्स और यूसुफ बिन अली खान का खात्मा। तो यह थी नागराज सीरीज़ की मज़ेदार comics. ऐसे ही मज़ेदार comics के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।